नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। KK Pathak ने सक्षमता परीक्षा को लेकर दी बड़ी जानकारी। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कृषि यांत्रिकरण मेला का किया निरीक्षण। बिहार में बकरी पालन पर मिल रही अच्छी सब्सिडी। बिहार में किसानों को गेहूं की बिक्री पर मिलेगी MSP. Ishan Kishan को लेकर हुआ बड़ा खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। KK Pathak ने सक्षमता परीक्षा को लेकर दी बड़ी जानकारी। KK Pathak ने सक्षमता परीक्षा को लेकर बड़ी जानकारी दी है। मालूम हो कि बिहार में साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षकों के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन होने वाला है। वहीं अब इसमें तीन की जगह पांच मौके दिए जा सकते हैं। सीतामढ़ी में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव डायट भवन का निरीक्षण करने के लिए पहुंचे थे और यहां उन्होंने कहा है कि शिक्षकों को तीन के बदले पांच मौके दिए जा सकते हैं। और इसके साथ ही उन्होंने बताया कि परीक्षा में आसान सवाल पूछे जाएंगे, इसलिए परीक्षा से डरने की जरूरत नहीं है। इस परीक्षा के सवाल बीपीएससी के एग्जाम की तरह कठिन नहीं होंगे। परीक्षा पास करने के मौके को तीन से बढ़ाया जा सकता है, इसमें बड़ी दिक्कत नहीं है। हर छह महीने पर शिक्षकों को ट्रेनिंग भी दी जाएगी। शिक्षकों को कंप्यूटर का ज्ञान देने का भी आदेश दिया गया है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कृषि यांत्रिकरण मेले का किया निरीक्षण। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने राज्य स्तरीय कृषि यांत्रिकरण मेला का निरीक्षण किया है। यहां भ्रमण कर मुख्यमंत्री ने मेले से संबंधित जानकारी ली। इस दौरान उनके साथ उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा भी मौजूद रहे। आपको बता दें कि आठ फरवरी से इस मेले की शुरुआत की गई। ये ग्यारह फरवरी तक चलेगा और यहाँ किसानों के लिए कृषि यंत्र लेने पर अनुदान का प्रावधान किया गया है। और इसके साथ ही आधुनिक कृषि यंत्रों की जानकारी देने के लिए प्रतिदिन पाठशाला का आयोजन होता है। मालूम हो कि फसल अवशेष प्रबंधन से संबंधित यंत्रों पर अस्सी प्रतिशत तक का अनुदान दिया जाता है। सुबह दस बजे से शाम के सात बजे तक मेले में निःशुल्क प्रवेश है। floor test से पहले RJD ने बुलाई विधायक दल की बैठक। बिहार में बारह फरवरी को नई सरकार का floor test होगा और इससे पहले RJD ने विधायक दल की बैठक बुलाई है। ये बैठक पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के आवास पर होगी और इसके साथ ही यहां भोज की भी तैयारी की गई है। वहीं मालूम हो कि बिहार में नई सरकार का गठन होने के बाद पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कहा था कि बिहार में खेला होना बाकी है। इधर floor test से पहले RJD के विधायकों की बैठक की बड़ी तैयारी के तौर पर देखा जा रहा है। बताया जाता है कि अगले दो दिनों तक RJD के विधायक Patna में ही रहेंगे। RJD के राष्ट्रीय अध्यक्ष विधायकों को संबोधित करेंगे और इसके साथ ही विधानसभा में floor test के दौरान पार्टी की रणनीति पर चर्चा होगी। वहीं मंत्री श्रवण कुमार ने भी अपने आवास पर भोज का आयोजन किया है। JSSC paper leak मामले में Patna और Chennai में भी हुई रेड।
झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा सामान्य स्नातक योग्यता परीक्षा 2023 में पेपर लीक होने का मामला सामने आया था और वहीं इस मामले में अब एसआईटी ने एक्शन लिया है। एसआईटी की टीम ने रांची और Chennai के अलावा Patna में भी छापेमारी की। कुल 11 लोगों को हिरासत में लेकर उनसे पूछताछ जारी है। वहीं Chennai में दो लोगों की गिरफ्तारी हुई है। बताया जाता है कि ये लोग बिहार के हैं। इनमें से कोई जेएसएससी का कर्मी नहीं है। बताया जाता है कि ये लोग जो प्रश्न पत्र को सोशल मीडिया पर वायरल करने में शामिल थे। इनके अलावा कई लोग अप्रत्यक्ष रूप से इस गिरोह से जुड़े थे। जानकारी के अनुसार पेपर लीक मामले में संयुक्त सचिव मधुमिता कुमारी ने नामकुम थाने में अज्ञात लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराया था। Ishan Kishan को लेकर हुआ बड़ा खुलासा। Ishan Kishan को लेकर हर कोई हैरान है। इसके साथ ही उनके कई फैंस सवाल भी कर रहे हैं कि वो टीम के साथ खेल क्यों नहीं रहे हैं, लेकिन अब उनको लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। ईटीवी को दिए गए इंटरव्यू में खिलाड़ी के किसी खास ने कहा है कि वो बिल्कुल ठीक है और आईपीएल के लिए बड़ा गेम प्लान कर रहे हैं। उन्हें एक बार फिर से टीम इंडिया में जगह मिलेगी। उनका किसी के साथ कोई भी मतभेद नहीं है और उनके रिश्ते सभी के साथ बहुत ही अच्छे हैं। वहीं जिन्होंने ये बातें कही, उन्होंने अपना नाम नहीं बताने की शर्त पर यह खुलासा किया है। बताया जाता है कि ईशान अभी प्रैक्टिस में जुटे हुए हैं और इसके साथ ही वो पूरी तरह से अपने करियर पर फोकस कर रहे हैं। बिहार में किसानों को गेहूं की बिक्री पर मिलेगी MSP. बिहार में भारतीय खाद्य निगम किसानों से सीधी गेहूं की खरीद करेगा। इन्हें गेहूं बेचने पर दो हजार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल दिया जाएगा और इसके लिए Gaya, Jehanabad, Nawada, Arwal और Aurangabad में कुल 11 क्रय केंद्रों की शुरुआत की जा रही है। यहाँ पर किसान आसानी से गेहूं बेच सकते हैं और इसके लिए उन्हें 15 मार्च से लेकर 15 जून तक का समय दिया जाएगा। 48 घंटे के अंदर किसानों को राशि भी दे दी जाएगी। किसान website E P A C S dot B I H dot N I C dot in slash food पर इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। किसी बिचौलिए के संपर्क में आने की जरूरत नहीं है और इसके लिए किसानों को जागरूक करने के मकसद से किसान सभा का आयोजन किया जा रहा है। Patna में वाटर स्पोर्ट्स सेंटर की हुई शुरुआत। Patna में गंगा की लहरों पर क्रूज के बाद वाटर स्पोर्ट्स की शुरुआत हो गई है। बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम ने दीघा के पर्यटन घाट पर वाटर स्पोर्ट्स की शुरुआत की है और इसके लिए करीब एक किलोमीटर लंबे स्पोर्ट्स सेंटर की शुरुआत हुई। अन्य राज्यों की तरह बिहार में भी वाटर स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए इसका शुभारंभ हुआ है। 10 सीटर वाटर स्पोर्ट्स में प्रति व्यक्ति दो सौ रुपए खर्च करने होंगे। कहा जा रहा है कि Patna में कम बजट में वाटर बोट का शेयर किया जा सकता है। इसके लिए अब लोगों को बाहर जाने की जरूरत नहीं है। वहीं कई लोग यहां परिवार और दोस्तों के साथ पहुंच भी रहे हैं। इधर होली से पहले वाटर बाइक लाने की तैयारी जारी है।
बिहार में बकरी पालन पर मिल रही अच्छी सब्सिडी। बिहार में दो सालों के बाद बकरी विकास योजना की फिर से शुरुआत कर दी गई है। इसके लिए सभी वर्गों के इच्छुक लोगों को अनुदान दिया जाएगा। सामान्य वर्ग से आने वाले लोगों को 50 एस सी एस सी परिवारों को 60 फीसदी का अनुदान मिलेगा। अच्छी नस्ल की बकरी की कीमत पंद्रह हजार रुपए तय की गई है। सामान्य वर्ग को एक लाख इक्कीस हजार और एस सी एस टी वर्ग को एक लाख पैंतालीस हजार रुपए का अनुदान मिलेगा। बीस बकरी से शुरुआत की जा सकती है। इसकी अधिकतम लागत दो लाख रुपए आकी गई। पचास फीसदी अनुदान के हिसाब से एक लाख इक्कीस हजार रुपए सरकार देगी। साउथ बिहार एक्सप्रेस ट्रेन का बदला मार्ग। Patna की राजेंद्र नगर टर्मिनल से छत्तीसगढ़ के दुर्ग जाने वाली ट्रेन साउथ बिहार एक्सप्रेस के मार्ग में विस्तार हुआ। ये ट्रेन अब Patna से नहीं बल्कि आरा से खुलेगी। ट्रेन की विस्तारित समय सारणी को रेलवे ने जारी किया है, लेकिन रेलवे ने इस बात की जानकारी फिलहाल नहीं दी है कि ये बदलाव कब से लागू किया जाएगा। नई व्यवस्था के तहत ये ट्रेन Patna जंक्शन और बिहटा में रुकेगी और इसके बाद भोजपुर के लोगों के लिए दुर्ग जाना आसान हो जाएगा। लोगों की सहूलियत को देखते हुए रेलवे ने ये फैसला लिया है। आपको बता दें कि ये ट्रेन दुर्ग से सात बजे खुलेगी और इसके साथ ही सुबह साढ़े आठ बजे आरा से खुलेगी। माले विधायकों ने की जीतन राम मांझी से मुलाकात। बिहार में floor test से पहले माले के विधायक महबूब आलम और सत्यदेव राम ने जीतन राम मांझी से मुलाकात की है। माले के विधायक महबूब आलम ने पूर्व सीएम और उनके बेटे संतोष सुमन से मुलाकात के बाद कहा है कि जीतन राम मांझी हमारे गार्जियन है और उनके स्वास्थ्य का हालचाल लेने के लिए हम गए थे। खुशी की बात यह है कि वो बिल्कुल ठीक है और मांझी जी अच्छा खेला दिखाएंगे। जीतन राम मांझी से हमारी राजनीतिक बातचीत नहीं हुई है, लंबे समय से हमारी मुलाकात नहीं हुई थी। इधर सत्यदेव राम ने कहा है कि जीतन राम मांझी गरीबों का सवाल उठाते हैं, हम उनसे आग्रह करने के लिए गए थे कि वो आगे भी गरीबों का सवाल उठाए। जदयू एमएलसी को Patna हाईकोर्ट ने सदन में नहीं जाने की दी अनुमति। Patna हाईकोर्ट ने जदयू एमएलसी राधाचरण शाह को 12 फरवरी को floor test में सदन में नहीं जाने की अनुमति दी है। एमएलसी ने इस दिन सदन में जाने की अनुमति मांगी थी। वहीं कोर्ट ने इस मामले में चार सप्ताह के अंदर केंद्र सरकार को जवाबी हलफनामा दायर करने का आदेश दिया है। 18 मार्च को अगली सुनवाई तय की गई है। कोर्ट ने राधाचरण शाह की अर्जी पर नाराजगी जताई है और कहा है कि गलत के बदले सही जानकारी दिया जाए। विधान परिषद के सदस्य को विश्वास मत की कार्यवाही में भाग नहीं लेना है। गिरिराज सिंह का बयान, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ जाएंगे बंगाल। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि बंगाल में अभी जो सरकार चल रही है वो दोहरी नीति की सरकार है। इस सरकार ने रोहिंग्या मुसलमानों के लिए रेड कारपेट बिछाया। ये सरकार धर्म विशेष की संरक्षक है। चुनाव के दौरान हम बंगाल जाएंगे। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ बंगाल जरूर जाएंगे, वो सभी के प्रिय है। वहीं बिहार में होने वाले floor test को लेकर गिरिराज सिंह ने कहा है कि यहाँ मुख्यमंत्री Nitish Kumar के पास जितने विधायक हैं वो बेबाकी से मुख्यमंत्री बने रहेंगे। वहीं पूरा देश इस बात को देख चुका है कि 2004 से लेकर 2014 तक देश भ्रष्टाचार में फंसा था।
पप्पू यादव ने बीपीएल परिवारों के लिए किया बड़ा ऐलान। बिहार में लोकसभा चुनाव के नजदीक आते ही सभी पार्टियों ने तैयारी शुरू कर दी। इसी बीच जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने ऐलान किया है कि बीपीएल परिवारों का बिजली फ्री में करवाऊंगा। इन परिवारों की आर्थिक सहायता कमजोर है, ऐसा करने से इन्हें मदद मिलेगी। प्रणाम पूर्णिया यात्रा के सोलहवें दिन उन्होंने नगर प्रखंड में ये घोषणा की। पप्पू यादव ने कहा है कि पूर्णिया के लिए उनका विजन तैयार है। पूर्णिया की जनता ने हमें हमेशा अपने बेटे से बढ़कर आशीर्वाद और स्नेह दिया। आज की नई पीढ़ी भी हमें आशीर्वाद और प्यार दे रही है। पूर्णिया कोसी सीमांचल का दिल है, लेकिन ये इलाका देश में सबसे पिछड़ा है। संतोष मांझी ने floor test में कई विधायकों के क्रॉस वोटिंग करने का किया दावा। बिहार सरकार के मंत्री संतोष मांझी ने floor test के दौरान कई विधायकों के क्रॉस वोटिंग करने का दावा किया है। उन्होंने कहा है कि महागठबंधन के दर्जनों विधायक क्रॉस वोटिंग करने वाले हैं। इसके बाद सदन में एनडीए को 128 से अधिक वोट मिलेंगे। संतोष मांझी ने कहा है कि जो लोग खेला करने की बात कर रहे हैं, इन्हें नींद से जागने की जरूरत है। विपक्ष के साथ बिहार की जनता ने कब का खेला कर दिया था। इस बार एनडीए ने उन्हें क्लीन बोल्ड किया है। वे लोग मैदान से ही बाहर हो चुके हैं, इस कारण वे सिर्फ शोर मचा सकते हैं। विपक्ष अपने विधायकों को टूटने से नहीं बचा सकेगी। महागठबंधन के कई विधायक क्रॉस वोटिंग करने वाले हैं। मालूम हो कि बिहार विधानसभा में एनडीए की सरकार का बहुमत परीक्षण 12 फरवरी को होगा। ललन सिंह का बयान, एनडीए से बाहर रहने पर भी नीतीश कुमार तक नहीं पहुंची ईडी और सीबीआई। जदयू से सांसद ललन सिंह ने लोकसभा में विपक्ष पर हमला बोला है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार डेढ़ साल एनडीए से बाहर रहे, लेकिन उन तक ईडी और सीबीआई कभी भी नहीं पहुंची। उन्होंने कांग्रेस समेत अन्य विपक्षी दलों पर हमला बोलते हुए कहा कि अगर भ्रष्टाचार करेंगे तो ईडी और सीबीआई आपके घर तक पहुंचेगी। ललन सिंह ने कहा है कि बीते दस सालों में सदन के अंदर किसी घोटाला की चर्चा नहीं की गई, लेकिन यूपीए के कार्यकाल में हर दिन घोटाले को लेकर बहस की जाती थी। यूपीए की सरकार में कोयला घोटाला, राष्ट्रमंडल खेल घोटाला, स्पेक्ट्रम घोटाला, रक्षा घोटाला आदि अहम घोटाले हैं। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, गौरव यादव, सदुल्ला पालवी, प्रेम कुमार पटेल, सुकुमार सिंह बादल, कुलदीप कुमार, मोहम्मद शकीर हुसैन, राजेश कुमार, गोना शर्मा, नौशाद राजा, उमेश श्रीदेव, अर्जुन राम, धनंजय कुमार, संदीप कुशवाहा, बाबूलाल मरांडी, कुंदन कुमार, अंजनी कुमारी, रवि कुमार राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, आपके अनुसार Ishan Kishan का इंटरनेशनल मैच नहीं खेलने के पीछे क्या कारण हो सकता है? आप अपने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।